राधे राधे मित्रों, आपका इस चैनल में स्वागत है। मैं आज आपके लिए श्री कृष्ण जी की दामोदर लीला की बहुत ही सुंदर कथा लाया हूँ। एक दिन माता यशोदा दही मथने में व्यस्त थी और अपने लाला कन्हैया की लीलाओं को गुनगुनाते जा रही थी। उसी समय बालक कन्हैया सुबह सुबह नींद से जागे और दूध पान करना चाहते थे। इस कारण से उन्होंने मैया यशोदा की दही मथने वाली मथानी को पकड़कर अपनी मैया को रोकने का प्रयास करने लगे। मैया यशोदा बड़े ही वात्सल्य भाव से अपने कन्हैया को स्तनपान कराने लगी। उसी समय रसोई में गर्म होने के लिए जो दूध रखा था, वो उबलने लगा और उन्होंने कन्हैया को गोद से उतारकर दूध बचाने के लिए रसोई की तरफ़ तेज़ी से दौड़ी। मैया द्वारा बीच में इस तरह छोड़कर जाने से कन्हैया को गुस्सा आया और उन्होंने एक पत्थर से दही वाली मटकी को तोड़ दिया और एकांत में जाकर ताज़ा ताज़ा मक्खन अपने छोटे छोटे हाथों से चाटने लगे तथा ओखली जो मसाला वगैरह कूटने के लिए प्रयोग किया जाता है, उस पर बैठकर बंदरों को भी मक्खन खिलाने लगे। टूटी हुई दही की मटकी को देखकर मैया को समझने में जरा भी देर नहीं लगी कि यह हरकत कन्हैया की ही है। अपने द्वारा की हुई शैतानी की वजह से प्रभु श्याम सुंदर भय के कारण इधर उधर देखते भी जा रहे थे। इतने में मैया हाथों में एक छड़ी लेकर चुपचाप कन्हैया के पीछे पहुँच गई। मैया के हाथ में छड़ी देखते ही बालक कृष्ण उखल से कूद कर भय से भागने लगे और माता यशोदा उन्हें पकड़ने के लिए पीछे पीछे दौड़ी। कितनी अजीब बात है कि जिन परमेश्वर को बड़े योगी, सिद्ध और साधक बड़े बड़े अनुष्ठान और तमाम विधियों से अनंत प्रयासों से बाद भी नहीं पकड़ पाते, उन्हीं ब्रह्मांड के मालिक को माँ यशोदा आज पकड़ने की कोशिश कर रही है और प्रभु भी मैया के भय से भाग रहे हैं, जिनके की भ्रकुटी के संकेत मात्र से अनंत अनंत ब्रह्मांड नष्ट हो जाते हैं। बहुत देर तक दौड़ते हुए जब कन्हैया ने देखा कि मैया के चेहरे से पसीने की बूंदें आने लगी है, तब उन्होंने स्वयं ही अपने आप को पकड़वा लिया और अत्यधिक डरने का नाटक करने लगे। अपने हाथों से अपनी आँखों को मसल मसल कर रोने लगे और ज़ोर ज़ोर से हिचकियां लेने लगे। यहाँ पर भगवान ने सिद्ध कर दिया कि वह सिर्फ़ अपने शुद्ध भक्तों के प्रेम के ही वश में है और किसी को भी समझना या पाना असंभव है। जब मैया यशोदा ने अपने लाला को इतना डरा हुआ देखा तो वात्सल्य प्रेम से उन्होंने सोचा कि कहीं मेरा लाल ज़्यादा न डर जाए, इसलिए तुरंत उन्होंने छड़ी को दूर फेंक दिया और उन्हें बांधने का निश्चय किया।
जिससे भविष्य में वो फिर ऐसी शैतानी न करे। जिन जगत के परम नियता का न कोई आदि है, न कोई अंत है, उन परमेश्वर को भला कोई कैसे बंधन में रख सकता है? लेकिन मैया यशोदा ने अपनी शुद्ध भक्ति से ऐसा करने का प्रयास कर ही कर रही है। मैया ने उन्हें उखल में एक रस्सी से बांधना शुरू किया, परंतु वो दो अंगुल काम कम पड़ गई। उन्होंने एक और रस्सी जोड़ दी, मगर फिर भी रस्सी दो उंगली कम पड़ गई। इस तरह यशोदा जी ने एक एक करके घर की सभी रस्सियां जोड़ डाली, मगर बांधने में असफल रही। हर बार वही दो उंगली छोटी हो जाती थी। ये सब देखकर पड़ोस की और गोपियां और मित्र ग्वाले भी देखकर चकित थे कितना छोटा सा बालक को बांधने में घर की सारी रस्सी लग गई, फिर भी वो नहीं बंध पाए। अगर सांसारिक तरीके तो तरीके तो सिर्फ दो फीट की रस्सी एक छोटे के बालक को बांधने के लिए होती है, मगर इधर तो सौ फीट रस्सी भी कम पड़ गई। से भगवान यह संदेश देना चाहते हैं कि बिना उनके स्वयं की इच्छा के कोई भी उन्हें बंधन में नहीं रख सकता, भले ही उनका सच्चा भक्त क्यों न हो। जब कन्हैया ने देखा कि अब मैया पसीने पसीने हो गई, थकान से माँ का चेहरा लाल हो गया है, तब उन्होंने स्वयं ही अपने आप को जानबूझकर मैया के द्वारा बंधवा लिया। जिन अखिल ब्रह्मांड के मालिक को ब्रह्मा शिव जैसे लोग भी पूर्ण रूप से नहीं समझ सकते, वही प्रभु आज मैया यशोदा के प्रेम के वश में आज अपने आप को बंधन में भी करवा लेते हैं। वाह रे वाह भगवान, क्या लीला है आपकी। वास्तव में उन परमेश्वर की लीला को समझना सांसारिक दूसरे व्यक्तियों के समझ के बाहर की बात है। उनकी लीला को सिर्फ उन्हीं की कृपा के माध्यम से समझा जा सकता है। दाम का अर्थ रस्सी और उदर का अर्थ पेट होता है। तो मैया द्वारा पेट के चारों रस्सी से बांधने के कारण प्रभु का एक नाम दामोदर भी विख्यात है। इस तरह लाला को बांधकर माँ यशोदा घर के काम में लग गई। नंद महाराज के आंगन में दो पेड़ थे जो यमला अर्जुन के नाम से जाने जाते थे। अपने पूर्व जन्म में ये वृक्ष कुबेर के पुत्र नव नलकुवर और माणिग्रीव थे, जो बहुत ही ऐश्वर्यवान और घनी परिवार में थे, जो कि धन के प्रभाव से बहुत अभिमानी और मदमस्त हो गए थे और नारद मुनि के शाप के फलस्वरूप वो माता यशोदा और नंद महाराज के घर में पेड़ बनकर खड़े थे। यहाँ पर एक प्रश्न उठता है कि सदा सभी कल्याण चाहने वाले नारद जैसे दयालु वैष्णव भक्त ने इन कुबेर के पुत्रों को शाप क्यों दिया? इसके पीछे का रहस्य कुछ इस तरह से है। कुबेर के ये दोनों पुत्र शिवजी के विशेष भक्त थे और उनका आशीर्वाद प्राप्त किए हुए थे और इस बात का उन्हें बहुत गर्व था। एक बार कैलाश पर्वत स्थित मंदाकिनी नदी के किनारे एक पुष्प उपवन में ये दोनों कई सुंदर युवतियों के साथ गायन और विहार कर रहे थे। यहाँ पर इन लोगों ने वारुणी एक विशेष प्रकार की मदिरा पिया और नशे में मदमस्त हो गए। नशे के अति प्रभाव के कारण इन लोगों ने मंदाकिनी नदी में जो भी पुष्पों से भरी हुई थी, सुंदर युवतियों के साथ जल क्रीड़ा करने लगे। उसी समय देवर्षि नारद जी वहाँ से गुजरे और सारा माजरा समझ गए। नारद मुनि को देखकर युवतियों ने तो अपने अपने शरीरों को वस्त्र से ढक लिया और बहुत शर्म महसूस किया, लेकिन कुबेर ने पुत्र अपने घमंड के कारण नग्न अवस्था में ही रहे और उन्होंने अपने आप को वस्त्रों से नहीं ढका और न ही ऋषि को प्रणाम किया। नारद जी ने जो कि सदा करुणा और कल्याण की भावना से भर रहते हैं, उन दोनों मदाक कुबेर पुत्रों को पेड़ बनने का शाप दिया, क्योंकि उन दोनों ने ऋषि को देखकर भी अपने धन और पद के गर्व के कारण अपने शरीरों को नहीं ढका था और न ही उन्हें प्रणाम किया था, जो कि सनातन संस्कृति है। नारद जी ने आगे कहा कि द्वापर में श्री कृष्ण के दर्शन करने के उपरांत ही तुम इस जड़ योनि से मुक्त हो सकोगे और मेरे आशीर्वाद की वजह से तुम्हें अपने पूर्व जन्म और कर्म का स्मरण सदैव रहेगा। इतना कहकर नारद मुनि वहाँ से अपने आश्रम चले गए और वे दोनों कुबेर पुत्र नल कुंवर और मणिग्रीव अर्जुन के जुड़ा वृक्ष माता यशोदा के आँगन में प्रकट हुए। देवर्षि नारद के वचनों को सिद्ध करने के लिए छोटे से बाल कृष्ण जिस उखल से बंधे थे, उसे घसीटते हुए उन दोनों पेड़ों की ओर धीरे धीरे चले गए और दोनों अर्जुन पेड़ के बीच से निकल गए, परंतु उखल न पेड़ों के बीच में अटक गया। इसके फलस्वरूप कन्हैया आगे नहीं बढ़ पा रहे थे, जिसके कारण उन्होंने उखल को निकालने के लिए थोड़ा और खींचते हुए ज़ोर लगाया। ज़ोर लगते ही दोनों विशाल वृक्ष जड़ से उखड़ गए और ज़ोर की आवाज़ के साथ भूमि पर गिर पड़े। इसके तुरंत बाद ही वहाँ दो अत्यंत तेजवान देव पुरुष हाथ जोड़ते हुए प्रकट हुए और भगवान कृष्ण की स्तुति करने लगे। उन दोनों कुबेर पुत्रों ने कहा कि आप सभी कारणों के कारण स्वरूप दृष्टि के आदि से परम भगवान है और सभी जीवों के अंदर परमात्मा रूप में निवास करते हैं। आपके बारे में स्वयं ब्रह्मा, शिव आदि परम योगी तब ठीक से नहीं जानते और जिनके लिए आपके दर्शन दुर्लभ है, उन्हीं श्री हरि के मनोहरी बाल रूप के साक्षात दर्शन हमें नारद जी की कृपा से संभव हो सके हैं। वास्तव में नारद जी ने हम दोनों भाइयों पर करुणा के कारण ही शाप दिया और उस शाप के कारण ही अखिल ब्रह्मांड के नियता के दर्शन कर पा रहे हैं। इस तरह बहुत प्रकार से स्तुति करने के उपरांत उन दोनों ने परमेश्वर की परिक्रमा की और भगवान कृष्ण की आज्ञा के से स्वर्लोक की ओर प्रस्थान किया। उन वृक्षों के गिरने की जोरदार आवाज़ को सुनकर मैया यशोदा सहित सभी आसपास की गोपियाँ और ग्वाले भाग कर आए और आश्चर्य करने लगे कि कैसे पेड़ गिर गए।
मैया यशोदा ने तुरंत लाला को उखल से बंधी रस्सी से खोला और अपने हृदय से लगा लिया और भगवान को धन्यवाद दिया कि उन लाला, उनका लाला सुरक्षित है। वहीं पर उपस्थित कुछ बालकों ने बोला कि कन्हैया ने ही दोनों पेड़ों को गिराया और उसके बाद दो तेजवान पुरुष निकलकर लाला को हाथ जोड़कर गए। लेकिन उन बालकों की बातों पर किसी को विश्वास नहीं हुआ, क्योंकि गोकुल में सभी कृष्ण के प्रेम में सरोबार थे और वे मानते थे, अपितु शुद्ध प्रेम करते थे। यही है कृष्ण जी की दामोदर लीला।